तो चलिए दोस्तों, जैसा मैं कल प्रेडिक्शन किया था बिल्कुल उसके मुताबिक ही S B C export limited जो अभी अभी कंपनी ने bonus दिया था वन इस टू टू के रेशियो में हर दो शेयर के बदले में एक शेयर bonus कंपनी ने दिया था आप लोगों को। और अभी इसका एक्स डेट भी बीता था और उसके बाद जो है कंपनी जो है एस एम के लिस्ट में आ चुकी है और मैं आप लोगों को बताया था, ठीक है ना। यहाँ पे लिस्ट तो आपको यहाँ पे दिख रही होगी कौन सी लिस्ट में शामिल हुआ है, ये मैं आप लोगों को अभी बता देता हूँ। पहले यहाँ पे देखिए, ये 19 तारीख की मैं एक वीडियो बनाया था, ठीक है ना, और ये bonus वाली वीडियो थी क्योंकि bonus का एडजस्टमेंट हुआ था, जो इसका एक्स डेट रिकॉर्ड डेट था वो 19 जनवरी 2024 को था, ठीक है ना। तो उसी का यहाँ पे एडजस्टमेंट देखने के लिए मिला। हालांकि एडजस्टमेंट 33% की गिरावट के साथ होना चाहिए था, लेकिन हुआ 20% का जो है गिरावट केवल, मतलब 13% गैप हो गया। तो 13% वो जो है तेज़ी में जो है चला गया, ठीक है ना। तो एक्चुअल में कल 20% की गिरावट नहीं हुई थी, 30% की 20% की तेज़ी हुई थी, ये मैं आप लोगों को कल बताया था। और उसी के वीडियो में मैं बताया था, इसी वाले वीडियो में, कि ये जो है एस एम की लिस्ट में शामिल हो सक, सोच सकता है क्योंकि बड़ा सा जो है ये तेज़ी दिखाया है, तो इसकी वजह से एस एम में ये जाएगा। ये वाली वीडियो आप लोग देखे हो तो यस लिखिए, नहीं तो फिर नो लिख के काम खत्म करिए, ठीक है ना। अब देखिए, अब इसका मैं आप लोगों को चार्ट भी दिखा दूँ, पहले कहाँ गया, यहाँ पे देखिए ये वाली कैंडल बनी थी और ये बड़ी सी तेजी आपको अट्ठाईस रुपये साठ पैसे पे इसका क्लोजिंग हुआ था। और आप लोगों को दिखेगा कि तेईस रुपये पंचानवे पैसे पे इसका जो है एवरेज एडजस्टमेंट हुआ था, जो मैं उस वीडियो में क्लियर किया था। ये वाले लेवल से इतना तेजी हुआ था कल के डेट में, और सभी लोग बोल रहे थे गिरावट हुई, गिरावट नहीं हुई है, वो एडजस्टमेंट हुआ है। ये वन इस टू टू का जो bonus था ना, उसका एडजस्टमेंट, ये दो शेयर के बदले में जो आप लोगों को एक शेयर मिलने वाला है, तो दोनों शेयर में से पैसा आपका जो है काट काट के एक शेयर जो है दे दिया गया है, ठीक है ना। तो वो हालांकि आज भी देख सकते हो तेरह साढ़े तेरह परसेंट की तेजी देखने के लिए मिली है और इसी वजह से जो है इसको एस एम की लिस्ट में डाल दिया गया। और मैं बोला था आप लोगों को कल कि आज कैंडल बन रही तो हो सकता है आज ना रिव्यू हो के कल रिव्यू हो, तो कल जो है ये एस एम में जा सकता है। और आज जो आप लोग देख सकते हो आज वाली कैंडल तो कन्फर्म बिल्कुल कर दिया है कि एकदम एस एम में जाना ही जाना है, वॉल्यूम भी नीचे बढ़ा है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग बाय पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो डायरेक्टली यहाँ पे हमको क्वांटिटी दे दे रहा है डालने के लिए कि यहाँ पे मैं कितना भी क्वांटिटी डाल के इसको बाय कर लूँ। लेकिन लेकिन तेईस तारीख से ऐसा नहीं होगा, आपको यहाँ पे कंफर्मेशन के लिए मांगेगा, ठीक है ना। देखिए अब यहाँ पे मैं लिस्ट आपको दिखा दूँ, ये जो लिस्ट में इसको शामिल किया गया ना, ये तेईस तारीख से अप्लीकेबल रहेगा। तेईस जनवरी 2024 से ये एक्टिव हो जाएगा एस एम लिस्ट इसका, ठीक है ना। और ये शॉर्ट टर्म के एस एम के स्टेज वन में ऐड हुआ है। यहाँ पे देखिए शॉर्ट टर्म फ्रेमवर्क में ये जो है शामिल हुआ है, स्टेज वन में शामिल हुआ है, ठीक है ना। बाहर कब आएगा, सबसे पहले मेन बात बताइए, अब बाहर कब आएगा। आप लोगों को मैं बता दूं पहले से भी गया था कई बार, अब इसका प्रेडिक्शन करना पड़ेगा। लेकिन छठवें ट्रेडिंग सेशन, ट्रेडिंग सेशन अगर आप लोग लेते हैं तो छठवां ट्रेडिंग सेशन आप लोग लीजिएगा, मतलब जिस दिन ट्रेडिंग हो रहा है, जैसे आज से मत इसको काउंट करिएगा, तेईस तारीख से तेईस तारीख से पाँच ट्रेडिंग सेशन तो रहेगा ही रहेगा ये अंदर, छठवां ट्रेडिंग सेशन में इसका रिव्यू होगा। अगर ये सही रहेगा तो उस दिन इसको बाहर कर दिया जाएगा, अगर सही नहीं रहेगा तो और इसको जो है उसी में छोड़ दिया जाएगा उसी लिस्ट में। अब हम लोग एक बार देख लेते हैं कि छठवां ट्रेडिंग सेशन इसका कब आएगा। तो देखिए तेईस तारीख से काउंट करेंगे क्योंकि सोमवार को भी छुट्टी है, जो शनिवार को आज मार्केट ओपन था इसी का जो है मतलब रहेगा छुट्टी, इसी का संति नहीं रहेगा, मतलब कह लें कि आ, वो जो प्राण प्रतिष्ठा होनी है श्री राम का उसका होगा अयोध्या में, ठीक है ना, तो उसके लिए छुट्टी होगी। तो बाईस को भी छोड़ देंगे, तेईस से एक्टिव होगा तो तेईस पहला दिन हो जाएगा, चौबीस दूसरा दिन, पच्चीस तीसरा दिन, छब्बीस चौथा दिन, पांचवा दिन हो जाएगा उनतीस, क्योंकि छब्बीस सत्ताईस सत्ताईस अट्ठाईस फिर से छुट्टी हो जाएगा, और तीस, तो तीस उनतीस तीस ती, उनतीस तो नहीं, तीस और इकतीस, ये दो ट्रेडिंग सेशन आप लोग याद रखिएगा। इसी दो ट्रेडिंग सेशन में ये बाहर आ सकता है, तीस और इकतीस जनवरी के आसपास, ठीक है ना। तो देख लीजिएगा, अपडेट दूंगा मैं, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते ही नहीं हो, कर लीजिए सभी लोग, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये ऐड हो चुका है, बहुत सारे ऐड हुए हैं, लेकिन आपको तो एसबीसी से मतलब है ना। कल वीडियो बनाया था तो आप लोगों को बताया था कि एक सौ पैंतीस रुपये के आसपास का ये टारगेट दे सकता है, और देख सकते हो लगभग लगभग जो हाई बना के गया है वो चौंतीस रुपये तक का हाई बना के गया है, और बोला था आप लोग खरीदारी कर लीजिए। अब थोड़ा सा यहाँ पे क्योंकि बहुत ज़्यादा भाग चुका है ना, बीस परसेंट कल, तेरह परसेंट, तैंतीस चौंतीस परसेंट भाग चुका है, थोड़ा सा रिक्सी रहेगा खरीदारी करने के लिए। लेकिन वही तो बात है, बड़ा कैंडल बने तो बड़े कैंडल के नीचे का लो का स्टॉप लॉस लगा के आप खरीदारी फिर भी कर सकते हैं, क्योंकि बड़े कैंडल का उतना ज़्यादा मतलब पावर होता है भाई कि बड़े कैंडल के, अब यहाँ पे देखिए बड़ा कैंडल था, इस पे खरीदारी कर सकते हैं, इसी के नीचे का स्टॉप लॉस लगाइए, देखिए हिट नहीं हुआ, यहाँ से तेजी, फिर इस वाली कैंडल पे भी बाय करिए, इसके नीचे का स्टॉप लॉस फॉलो करिए, इस कैंडल पे बाय करिए, इसके नीचे का बड़ा कैंडल का मतलब ये ना होता है मारूबोजू कैंडल, बड़ा वाला कैंडल बन जाए, वॉल्यूम के साथ बन जाए, उसका नीचे का स्टॉप लॉस लगा के स्विंग ट्रेडिंग एक दो हफ्ते का करना चाहते हो तो मतलब बेफिक्र होकर करिए, कोई भी स्टॉक हो, ठीक है ना। ये पहला रूल होता है बड़ी कैंडल का, ठीक है ना। उसके बाद तो अपनी स्ट्रेटजी अलग अलग होती है, तो देख लीजिएगा। अभी तो मैं इसमें और ज़्यादा कुछ बहुत ज़्यादा व्यू नहीं दे पाऊंगा। साढ़े सत्ताईस रुपये के लेवल की जब तक ये ऊपर ट्रेड करा, इसको आप लोग ऊपर मान के चलिए, डिप भी देगा तो ये साढ़े सत्ताईस रुपये तक का ही देगा। बहुत भाग चुका है, अब देखना पड़ेगा कि ये एसएम लिस्ट में जाने के बाद कैसा रिएक्ट करता है, उसके बाद जब मैं आप लोगों को नेक्स्ट टारगेट दे दूंगा, तो ध्यान दीजिएगा। हालांकि इसमें टारगेट अभी है भाई, अभी ये तो पचास बावन तक भी जा सकता है, ठीक है ना। देखना पड़ेगा कि कैसा रिएक्ट करता है, तीन चार कैंडल और बननी चाहिए, उसके बाद क्लियर होगा, ठीक है ना। तो देख लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।